Welcome to Steno with Paras. Dictation start होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। जिंदगी हमें प्रतिदिन दूसरों की मदद करने का अवसर प्रदान करती है। जब हम दूसरों की मदद करते हैं तो हम प्रभु के बच्चों की मदद करते हैं। जब हम किसी को दुत्कारते हैं तो हम प्रभु के एक बच्चे को दुत्कारते हैं। चूँकि हम सभी प्रभु के ही अंश हैं, ऐसे में हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि प्रभु हमसे खुश होंगे। कई व्यक्ति सिर्फ प्रत्यक्ष रूप से प्रभु की सेवा करना चाहते हैं, लेकिन वे यह नहीं समझते कि प्रभु की सृष्टि की सेवा करना भी प्रभु का ही कार्य है। हमें कभी पता नहीं होता कि प्रभु किस रूप में हमारे सामने आ जाएँगे। इसलिए हमें सबके साथ प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। पहरा। संत गुरु निष्काम सेवा के मूर्त रूप होते हैं। वे हर समय दूसरों की मदद करने में जुटे रहते हैं। वे अपने समाज के सक्रिय सदस्य होते हैं। जो भी उनके पास आता है वे उसकी मदद करते हैं। वैसे भी अध्यात्म दूसरों की मदद करने से दूर भागना नहीं है। इसका अर्थ है दूसरों की ज़रूरतों को समझना और उनके प्रति संवेदनशील होना। हमें अपने दिल को बड़ा कर पूरी सृष्टि को एक परिवार जैसा मानना चाहिए। ऐसा करने पर हम दिल से दूसरों की सेवा करने लगेंगे, तब अपने लिए कुछ पाने की इच्छा भी नहीं रहेगी। जब हम ऐसा करेंगे तब सचमुच प्रभु की खुशी पा लेंगे। तभी हमारा आध्यात्मिक रूप से विकास भी हो सकेगा। पहरा।
आत्मा का एक दिव्य गुण है सच्चाई या सत्यता। हालांकि आत्मा सच्चाई के रास्ते पर चलती है, पर मन धोखाधड़ी और झूठ का खेल खेलता है। आध्यात्मिक उन्नति के लिए हमें अपनी आत्मा को अधिक से अधिक जानना होगा और अपने मन को काबू में करना होगा। इसके लिए हमें सच्चाई का सद्गुण धारण करना होगा। अपनी असली अवस्था के नज़दीक आने यानी अपनी आत्मा के नज़दीक आने का अर्थ है कि हम अपने कार्य व्यवहार में ईमानदार हो जाएं और सभी को प्रभु का अंश समझें। स्टॉप।